दुलाल चंद गोस्वामी ओटो चला कर कर रहे हैं चुनावी परचार परशार लोकसभा चुनाव के रंग पूरी तरफ परवान चरने लगा है देश के कोने कोने से परतियासी द्वारा परचार की ऐसे कई तरीके सामने आ रहे हैं जो बेहद रोचक है ऐसे में कटिहार सांस जो इस बार भी एंडिया के परतियासी के रूप में कटिहार से चुनाव मैदान में हैं टेंपो यानि ओटो चला कर परचार अभियान की सुरवात कर रहे हैं दरसल लोकसभा छेत्र में लोग उन्हें टेंपो वाले सांसद के नाम से भी जानते हैं सांसद दुलाल चंद ग सरकों पर लगभग एक साल टेंपो चलाने का काम कर चुके हैं इसलिए जो लोग इन्हें पुराने दिनों से जानते हैं वह आज भी उन्हें टेंपो वाले सांसद कहते हैं दुलाल चंद को स्वामी कहते हैं कि ओटो चालक से लेकर सांसद बनने किया कहानी उनको अपने कर गरवानित महसूस करते हैं तो उन्हें टेंपो वाले सांसद कहने से नराजगी कैसे हो सकता है टेंपो के स्टेडिंग था में परचार अभ्यान में जुटे सांसद दुलाल चंद गोस्वामी से बातचीत पर देखे एक विसेस रिपोर्ट जब 1987 में फलड आया तो फलड में सब चीज दह गया है हम उसमें ग्रेजिशन आट वन में थे तो कुछ परिष्टिती ऐसी आई कि हमको घर छोड़ना पड़ा तो उस समय गए तो मेरा पहला रोजगार घर को अगर कुछ हम उसके हाथ में दिये पिता जी के हाथ में बहन की बहन कि सादी कराये, इसी टेम्पु से कराये, इसले में रोजगार करके घर का खेती-गिरेश्टि को अपड़ आपड़ेट ए किये, तो उसको लाए तो इससे तो लगा लगा है हिपाला रोजगार शमप भी अगर जो जानते हैं मेरे करीबी है तो पहला जानती है, तो और परिष्टिती परे परिवार पालने के लिए अपने को जीने के लिए कम सकम गलत काम ने करना चाहिए कोई भी मेहनत करके ही खाना चाहिए और संसार में चलना चाहिए परदान मंत्री जी हम लोग के आधर्स हैं और अपने आधर्स ने इसा किया है तो यह बरी बात है यह तो देश, समाध और दुनिया के लिए मिसाल है अभी तो सभी सातियों ने लाया और तो हम लोग अभी बैटे हैं और यही तो परचार है और उस समय आप लोग भी आ गए है तो आप देखिए हम कैसे चलाते हैं